So hello students, it's Wasim sir here और आज हम लोग सीखने वाले हैं COM subject that is kinematics of machinery, जिसको हम लोग टॉम भी बोलते हैं, that is theory of machine, है ना। तो कॉम सब्जेक्ट में हमारा वेलोसिटी इन मैकेनिज्म चैप्टर चालू था। वेलोसिटी इन मैकेनिज्म चैप्टर में हम लोगों ने इंस्टेंटेनियस सेंटर मेथड के कुछ प्रॉब्लम्स लिए थे। आज हम लोग Relative Velocity Method स्टार्ट करने वाले हैं ना। तो Relative Velocity Method का आज लब-, आज हम लोग प्रॉब्लम नंबर 1 लेने वाले हैं ना। तो Relative Velocity Method का प्रॉब्लम नंबर 1 लेंगे। जिस तरह से आपको स्क्रीन पे प्रॉब्लम दिख रहा है, प्रॉब्लम का स्टेटमेंट और डायग्राम दोनों आपको दिख रहा है स्क्रीन पे। मैं यहाँ पे प्रॉब्लम का स्टेटमेंट पढ़ लेता हूँ। आज जो प्रॉब्लम लेंगे हम लोग को बेसिक सा प्रॉब्लम होगा। जनरली डिग्री लेवल पे इस तरह का प्रॉब्लम नहीं पूछते हैं। Four bar chain mechanism का प्रॉब्लम है जो डिप्लोमा लेवल पे जनरली पूछते हैं। लेकिन जब तक आप ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करोगे तब तक आपको आगे वाले जो हार्ड प्रॉब्लम आएँगे, डिफिकल्ट प्रॉब्लम आएँगे, वो आप सॉल्व कर नहीं पाओगे ना। इसलिए ये प्रॉब्लम पहले सॉल्व करना, उसके बाद हार्ड प्रॉब्लम्स पे जाना है, है ना। तो चलो प्रॉब्लम का स्टेटमेंट पढ़ लेता हूं मैं यहाँ पे। In a four bar chain ABCD, AD is fixed and is 150 mm long. The crank AB is 40 mm long and rotates at 120 RPM clockwise, while the link CD is equals to 80 mm oscillates about D. BC and AD are equal in length. है ना? Find the angular velocity of link CD when angle BAD is 60 degree. देखो एंगल BAD हम लोग को 60 डिग्री दिया है और angular velocity of link CD निकालना है। लिंक CD का एंगुलर वेलोसिटी हम लोग को यहाँ पे फाइंड आउट करना है, है ना। तो अभी हम लोग सब में फर्स्ट स्टेप क्या करेंगे, देखो Relative Velocity Method में आपको दो डायग्राम बनाने पड़ते हैं। एक होता है स्पेस डायग्राम जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, जो प्रॉब्लम में डायग्राम दिया है four bar chain mechanism, उसको हम लोग को बाय स्केल मेजरमेंट के साथ ड्रॉ करना होता है, उसको हम लोग स्पेस डायग्राम बोलेंगे। और दूसरा होता है वेलोसिटी डायग्राम, है ना। वेलोसिटी डायग्राम में हम लोग अभी लिंक्स का वेलोसिटी के हिसाब से उसका वेलोसिटी डायग्राम ड्रॉ करेंगे, है ना। तो सबसे पहले हम लोग स्पेस डायग्राम ड्रॉ करते हैं। तो स्पेस डायग्राम को ड्रॉ करना स्टार्ट करने से पहले हम लोग को क्या देखना है, सब में पहले हम लोग को देखना है कि डायमेंशंस हम लोग को क्या दिया है, है ना। What are the dimensions given in the link. देखो सब में मिनिमम डायमेंशन आप देखोगे तो वो है 40 mm, है ना, और सब में मैक्सिमम डायमेंशन है 150 mm, है ना। अगर आप इसको एज इट इज स्केल में लोगे तो 40 mm, 40 mm मतलब क्या हो जाएगा, 4 सेंटीमीटर हो जाएगा, है ना। और 15 mm मतलब क्या हो जाएगा, 15 mm मतलब 15 सेंटीमीटर हो जाएगा, है ना। अब 15 सेंटीमीटर का लाइन आप यहाँ पे तो इजीली ड्रॉ कर सकते हो, है ना। लेकिन अगर आप एक बात करोगे, आप एक ड्राइंग बुक के पेज की बात करोगे तो यहाँ पे सिर्फ आपका सिर्फ एक पेज पे फिर क्या होगा, एज इट इज अगर हम लोग डायमेंशन लेंगे तो एक पेज पे आपका सिर्फ स्पेस डायग्राम बनेगा, है ना। वेलोसिटी डायग्राम के लिए आपको अलग पेज यूज करना पड़ेगा, है ना। तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे, स्केल को हम लोग थोड़ा रिड्यूस करेंगे, रिड्यूस स्केल करके हम लोग लेंगे। तो हम लोग स्केल यूज करेंगे 20 mm is equal to 1 centimetre वाला स्केल यूज करेंगे। देखो तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे हम लोग स्केल यूज करने वाले हैं, है ना। स्केल यूज करेंगे हम लोग 1 centimetre is equal to 20 mm वाला, ये स्केल यूज करेंगे। और ये वाला स्केल किसके लिए? स्पेस डायग्राम का स्केल है। देखो वेलोसिटी डायग्राम के लिए आपको अलग स्केल यूज करना पड़ेगा और स्पेस डायग्राम के लिए अलग स्केल यूज करना पड़ेगा, दो दो स्केल्स यूज करने पड़ेंगे यहाँ पे इस वाले प्रॉब्लम में, है ना। अब ये हम लोग को दिया है। अब, अब हम लोग को और क्या दिया है, <clears throat> देखो the crank A B is 40 M M long and rotates at 120 RPM, है ना। मतलब आरपीएम दिया है हम लोग को क्रैंक ए बी का, है ना, मतलब एन ए बी का वैल्यू दिया है, है ना, कितना दिया है, 120 आरपीएम दिया है, है ना। तो इससे हम लोग क्या करेंगे, इस आरपीएम से हम लोग एंगुलर वेलोसिटी निकाल लेंगे और <clears throat> जो हमारा पॉइंट बी है, पॉइंट बी का हम लोग लीनियर वेलोसिटी निकाल लेंगे, है ना, जिससे हम लोग को हेल्प होगा आगे प्रॉब्लम फर्दर सॉल्व करने में, है ना। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, एन ए बी से हम लोग ओमेगा ए बी निकाल लेते हैं। Omega A B is equal to क्या होता है formula, two pi N upon sixty, है ना, that is two pi into N कितना है हमारा 120 डिवाइडेड बाय 60, है ना। तो इसको कैलकुलेट कर लेंगे हम लोग यहाँ पे कैलकुलेटर में, तो हम लोग को वैल्यू मिल जाएगा टू इंटू पाई लेंगे यहाँ से into one twenty divided by sixty, कितना का 12.56 है ना। तो 12.56 ओमेगा ए बी हम लोग को एंगुलर वेलोसिटी मिल गई है 12.56। क्या है यूनिट इसका, रेडियन पर सेकंड, है ना। यूनिट पक्का याद रखना और हमेशा प्रॉब्लम में यूनिट आपको लिखना है, विदाउट यूनिट कोई क्वांटिटी नहीं लिखना है, ओके। तो 12.56 रेडियन पर सेकंड ये मिल गया हम लोग को एंगुलर वेलोसिटी। अब हम लोग निकालेंगे linear velocity, linear velocity of point B, है ना, ऑन लिंक ए बी, ये हम लोग को निकालना है। तो V B is equal to linear velocity और एंगुलर वेलोसिटी में क्या रिलेशन होता है, linear velocity is equal to angular velocity of same link into distance of same link, है ना, ए बी, है ना। अब ए बी का डिस्टेंस हम लोग को यहाँ पे प्रॉब्लम में दिया है 40 एम एम, है ना, कितना दिया है, 40 एम एम दिया है, लेकिन हम लोग को ये डिस्टेंस चाहिए मीटर में। तो देखो ए बी हम लोग को दिया है 40 एम एम, इसको कन्वर्ट कर दीजिए मीटर में, है ना। कैसे कन्वर्ट करोगे, into ten S power minus three करो या फिर डिवाइडेड बाय 1000 करो, है ना। तो डिवाइडेड बाय 1000 करोगे तो आपको इसका डिस्टेंस मिल जाएगा 0.04 मीटर, है ना। तो 0.04 मीटर मिल गया। अब इसको यहाँ पे इस वैल्यू में पुट करना है। देखो तो V B is equal to omega A B हम लोग को मिला है 12.56 इंटू ए बी हम लोग लेंगे 0.04, है ना। तो अब इसको यहाँ पे हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं। देखो 12.56 इंटू 0.04, तो हम लोग को मिल गया आंसर 0.5024। देखो 0.5024 ये वाला मिल गया हम लोग को linear velocity 0.5024 metre पर सेकंड, है ना। ये मिला है linear velocity of point B on link A B.
चलो अब यहाँ तक हमारा हो गया, लीनियर वेलोसिटी हम लोग को मिल गया। अब हम लोग को बढ़ना है स्पेस डायग्राम की तरफ, है ना। अब स्पेस डायग्राम ड्रॉ करने में सब में फर्स्ट हम लोग क्या ड्रॉ करेंगे, सब में फर्स्ट हम लोग को डायमेंशंस को स्केल में कन्वर्ट कर लेना है। देखो जो भी डायमेंशन दिए उनको स्केल में कन्वर्ट करो। स्केल है हमारा 1 centimetre is equal to twenty M M, है ना। तो सब में पहले हम लोग करेंगे ए बी को कन्वर्ट। ए बी हमारा है फोर्टी एम एम, है ना। तो इसको क्या करना है, फोर्टी डिवाइडेड बाय स्केल कितना है, 1 सेंटीमीटर इज इक्वल ट्वेंटी है, तो डिवाइडेड बाय ट्वेंटी करो, है ना। तो ए बी आपको मिल जाएगा 2 सेंटीमीटर, है ना। तो ए बी की लाइन हम लोग ड्रॉ करेंगे 2 सेंटीमीटर की। उसके बाद देखो, उसके बाद ए डी और बी सी दोनों का डायमेंशन सेम है। A D is equals to B C is equals to क्या है, 150 एम एम है। 150 एम एम मतलब क्या करोगे, इसको 150 डिवाइडेड बाय 20 करोगे, स्केल से डिवाइड कर लेना है ना। तो आपको मिल जाएगा वैल्यू 7.5 सेंटीमीटर, है ना। अब नेक्स्ट डायमेंशन है डीसी। डीसी हम लोग को दिया है 80 एम एम, देखो 80 एम एम दिया है, तो हम लोग क्या करेंगे, 80 डिवाइडेड बाय स्केल से डिवाइड कर लेंगे, डिवाइड बाय 20, है ना। तो डीसी आपको मिल जाएगा 4 सेंटीमीटर, है ना। तो डीसी आपको मिलेगा 4 सेंटीमीटर, है ना। तो देखो डीसी मिल गया, यहाँ पे एडीबीसी मिल गया और एबी मिल गया। सारे डायमेंशंस को हम लोगों ने स्केल में कन्वर्ट कर दिया है। अब हम लोग <clears throat> हमारा स्पेस डायग्राम ड्रॉ कर सकते हैं, ड्रॉ करना स्टार्ट कर सकते हैं ना। तो देखो डायग्राम ड्रॉ करने के लिए हम लोग स्टार्ट करेंगे यहाँ से। यहाँ पे हम लोग एक पॉइंट लोकेट कर देंगे, ये वाला पॉइंट रहेगा हमारा पॉइंट ए, है ना, ये है पॉइंट ए। और अब हम लोग बनाएँगे लिंक एडी को। देखो मैं यहाँ पे पेन से ड्रॉ कर रहा हूँ क्योंकि आपको डायग्राम प्रॉपरली दिखे, क्लियर दिखे आपको, है ना। पेंसिल से ड्रॉ करूँगा तो लाइट दिखेगा आपको। एग्जाम में पेंसिल से ड्रॉ करना है, पेन से ड्रॉ नहीं करना है, ओके। तो लिंक एडी ड्रॉ करेंगे, ये पॉइंट ए है, तो एडी कितना है हमारा, एडी और <clears throat> बीसी, देखो एडी और बीसी 150 था, स्केल में कन्वर्ट किया 7.5 सेंटीमीटर आया, है ना। तो यहाँ से हम लोग इस पॉइंट से क्या लेंगे डिस्टेंस, 7.5 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लेंगे। तो यहाँ से 7.5 सेंटीमीटर तक का डिस्टेंस ले लेंगे। ये रहेगा हमारा लिंक एडी, है ना, ये रहेगा लिंक एडी। ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट डी है, है ना। इस, ये फिक्स है लिंक, तो इसको फिक्सेशन का सिंबल आप यहाँ पे बता दो, है ना। अभी देखो जब भी वेलोसिटी का प्रॉब्लम आप, वेलोसिटी एक्सेलरेशन का प्रॉब्लम आप ड्रॉ करोगे तो आप ड्राफ्टर से ड्रॉ करोगे तो बेटर रहेगा, एग्जाम में ड्राफ्टर लेके जाना है तो ड्राफ्टर से ड्रॉ करो तो आपका एक्यूरेसी ज्यादा रहेगा। आप रोलर स्केल या फिर सेट स्क्वायर का यूज करोगे तो एक्यूरेसी कम हो जाएगा, आंसर गलत होने के चांसेस मैक्सिमम होते हैं, है ना। अभी देखो अब हम लोग को दिया है, जैसे आप लोग को डायग्राम भी दिख रहा है, आप हम लोग को दिया है angle B A D. Angle B A D कितना है, 60 डिग्री है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से 60 डिग्री ले लेंगे, इस साइड से 60 डिग्री दिया है ना, तो 10 20 30 40 50 एंड 60, 60 आ गया पॉइंट यहाँ पे। तो अब क्या करना है, अब ए से इस लाइन को 60 डिग्री के लाइन को आपको ज्वाइंट कर लेना है, है ना। इस लाइन को हम लोग ज्वाइंट कर लेंगे, इस लाइन को ज्वाइंट कर लेंगे, है ना। अब इसको ज्वाइंट करने के बाद इस लाइन पे किधर हम लोग को मिलने वाला है हमारा पॉइंट बी, है ना। ये एंगल है हमारा 60 डिग्री, है ना। अब A to B, A to B कितना है, ए टू बी हमारा 40 एम एम था, स्केल में कन्वर्ट किया 2 सेंटीमीटर, है ना। तो अब क्या करेंगे हम लोग, अब हम लोग कंपास में ले लेंगे 2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस। यहाँ से हम लोग कंपास में 2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लेंगे, देखो एग्जैक्टली 2 सेंटीमीटर है, और इसको यहाँ पे कट कर देंगे, या फिर आप डायरेक्टली गिन के भी ले सकते हो, यहाँ से 2 सेंटीमीटर गिन के ले लो डिस्टेंस, वही रहेगा आपका, वहाँ पे आपका रहेगा पॉइंट बी रहेगा, है ना। ऐसे आप यहाँ पे डायरेक्टली गिन के भी ले सकते हो डिस्टेंस, है ना। तो इसको लाइन को डार्क कर लेंगे हम लोग, है ना। यहाँ पे रहेगा आपका पॉइंट बी, है ना। अब पॉइंट बी मिल गया, अब हम लोग को चाहिए पॉइंट सी, है ना। तो अब पॉइंट सी देखो, पॉइंट सी कनेक्टेड है पॉइंट बी से भी और पॉइंट डी से भी, है ना। तो बी सी देखो, अब बी सी का डिस्टेंस कितना है, देखो एडी और बी सी 150 एम एम था, मतलब 7.5 सेंटीमीटर, है ना। तो बी सी का डिस्टेंस है 7.5 सेंटीमीटर, तो हम लोग कंपास में 7.5 सेंटीमीटर यहाँ पे ले लेते हैं। देखो कंपास में हम लोग ले लेंगे 7.5 सेंटीमीटर, 7.5 सेंटीमीटर यहाँ पे हम लोगों ने कंपास में लिया है, या फिर आप डायरेक्टली एडी को भी ले सकते हो, है ना, एडी को गिन के भी ले सकते हो, या कंपास में 7.5 ले लो, है ना। अब 7.5 सेंटीमीटर डिस्टेंस लेके हम लोगों ने पॉइंटर रखा है पॉइंट बी पे, और यहाँ पे इधर हम लोग चॉप ड्रॉ कर देंगे ना, यहाँ पे इधर किधर हम लोग को पॉइंट मिलेगा हमारा सी, है ना। अब इसी तरह से सेम देखो डिस्टेंस डीसी, डीसी कितना है, डीसी है 4 सेंटीमीटर, तो आपको कंपास में ले लेना है डिस्टेंस 4 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लेना है आपको, है ना। देखो इस तरह से हम लोगों ने कंपास में ले लिया है डिस्टेंस 4 सेंटीमीटर का, 4 सेंटीमीटर का डिस्टेंस लिया। अब क्या करना है, अब रखना है पॉइंटर पॉइंट डी पे, पॉइंट डी पे रख के इस चॉप को कट करना है ना। जहाँ पे दोनों चॉप कट होंगे वहीं पे रहेगा पॉइंट हमारा सी, हम्म, तो यहाँ पे रहेगा पॉइंट हमारा सी। अब सारे पॉइंट्स को आपको ज्वाइंट कर लेना है, तो देखो यहाँ पे इन सारे पॉइंट्स को हम लोग को यहाँ पे ज्वाइंट कर लेना है। ये पॉइंट्स को हम लोग ज्वाइंट कर लेंगे तो हमारा स्पेस डायग्राम कंप्लीट हो जाएगा बाय द स्केल. देखो ये बी और सी को भी हम लोग यहाँ पे ज्वाइंट कर लेंगे, तो इन दिस वे हमारा स्पेस डायग्राम कंप्लीट हो चुका है। ये वाला पॉइंट मिल गया हम लोग को सी, है ना। देखो ए बी सी डी चारों पॉइंट्स हम लोग को मिल गए, स्पेस डायग्राम बन चुका है, है ना। अब स्पेस डायग्राम बनने के बाद देखो, स्पेस डायग्राम बनने के बाद हम लोग को क्या करना है, स्पेस डायग्राम बनने के बाद हम लोग को आगे बढ़ना है वेलोसिटी डायग्राम के लिए। अब वेलोसिटी डायग्राम कैसे ड्रॉ करना है, देखो वेलोसिटी डायग्राम ड्रॉ करने के लिए स्टार्ट करना है हम लोग को क्रैंक से। क्रैंक का हम लोग को यहाँ पे दिया है, आप प्रॉब्लम का स्टेटमेंट पढ़ोगे तो आपको दिखेगा, वहाँ पे बोला है उसने the crank A B is 40 M M long and rotates at 120 RPM clockwise, है ना। अब क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा है मतलब कैसे रोटेट होगा, यहाँ पे देखो ये क्लॉकवाइज मतलब ये इधर रोटेट करेगा, इधर, है ना, ये क्लॉकवाइज मतलब इधर रोटेट करेगा, है ना। अब क्लॉकवाइज ये इस तरह से रोटेट हो रहा है, तो अब हम लोग को क्या करना है, सबसे पहले हम लोग को ए बी का वेलोसिटी किधर जाएगा, ए बी का वेलोसिटी। अभी देखो वेलोसिटी वेक्टर जो भी होता है, जो भी वेलोसिटी वेक्टर होता है वो स्पेस डायग्राम के लिंक को कैसे होता है, परपेंडिकुलर होता है ना। मतलब ए बी, ए बी यहाँ पे पॉइंट बी का velocity with respect to A हम लोग निकालेंगे, है ना। पॉइंट बी का velocity with respect to A किस डायरेक्शन में रहेगा, इस लिंक ए बी को परपेंडिकुलर रहेगा, है ना। इस लिंक ए बी को एग्जैक्टली 90 डिग्री पे रहेगा। तो उसके लिए हम लोग को क्या करना है, हम लोग को ड्राफ्टर का यूज करना है मैक्सिमम। देखो ड्राफ्टर को यहाँ पे सेट कर देना है लिंक ए बी पे, है ना। लिंक ए बी पे सेट कर दो और यहाँ पे बी पॉइंट से आपको यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर देना है ऐसे, है ना। तो ये जो लाइन है ये लाइन डिनोट करेगी, ये लाइन शो करेगी velocity of point B, point B का velocity with respect to A, है ना, velocity of point B with respect to A. और यहाँ पे आपको स्मॉल लेटर्स का यूज करना है। स्पेस डायग्राम में आप कैपिटल लेटर्स यूज करोगे और वेलोसिटी डायग्राम में आप स्मॉल लेटर्स यूज करोगे ए बी सी डी वाले, ओके। तो अब इस तरह से हम लोग को सारे वेलोसिटी वेक्टर निकालना है और वेलोसिटी डायग्राम को कंप्लीट करना है, है ना। तो वेलोसिटी डायग्राम को कंप्लीट करने से पहले, है ना, वेलोसिटी डायग्राम को कंप्लीट करने से पहले हम लोगों ने जो यहाँ पे वीबी का वैल्यू निकाला है 0.5024 मीटर पर सेकंड, है ना। इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग स्केल में कन्वर्ट कर देंगे ना। देखो ये मीटर पर सेकंड में है, लेकिन यहाँ पे हमारी स्केल किसकी है, स्केल हमारी सेंटीमीटर वाली स्केल है, है ना। तो इस मीटर पर सेकंड को हम लोग को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, है ना, इसलिए हम लोग को यहाँ पे स्केल यूज करना पड़ेगा, है ना। तो अब हम लोग सेकंड वाला स्केल हमारा यहाँ पे यूज करेंगे। सेकंड वाला स्केल यहाँ पे हम लोग यूज करेंगे फॉर our velocity diagram, है ना। तो यहाँ पे हम लोग स्केल लिख देंगे फॉर वेलोसिटी डायग्राम। तो फॉर वेलोसिटी डायग्राम हम लोग क्या लेंगे, 1 सेंटीमीटर इज इक्वल्स टू कितना मीटर पर सेकंड लेंगे, 1 सेंटीमीटर इज इक्वल्स टू कितना मीटर पर सेकंड लेंगे। देखो यहाँ पे वेलोसिटी हमारी 0.50 है ना, तो 0.50 मीटर पर सेकंड है। तो हम लोग क्या करेंगे, 0.1 ले लेंगे। देखो 1 सेंटीमीटर इज इक्वल्स टू क्या करेंगे, 0.1 मीटर पर सेकंड करेंगे, है ना। 1 centimetre is equals to 0.1 metre per second करेंगे, है ना। तो अब हम लोग हमारा जो वीबी है, वीबी हमारा कितना है, वीबी हमारा 0.5024 है मीटर पर सेकंड, है ना। तो इसको हम लोग अब इस मीटर पर सेकंड के वैल्यू को हम लोग को कन्वर्ट करना है सेंटीमीटर में, है ना। हम लोगों ने स्केल लिया 1 centimetre is equal to 0.1 metre per second, है ना। तो हम लोग कैसे कन्वर्ट करते हैं, हम लोग सेम वही हमारा मेथड रहेगा। हम लोग क्या करेंगे, जो भी स्केल हम लोगों ने यूज किया है उसको इस वैल्यू को उससे उस वैल्यू को क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे ना। तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपल इसको डिवाइडेड बाय 0.1 कर देंगे। इसको डिवाइडेड बाय 0.1 कर देंगे आप, तो क्या हो जाएगा, आपको यहाँ पे वैल्यू मिल जाएगा। देखो VB is equal to 5.024 मिल जाएगा। यहाँ पे मैं करके बताता हूँ आपको। देखो 0.5024 डिवाइडेड बाय 0.1 है ना, तो कितना मिल गया, 5.024 है ना, 5.024 है ना। तो 5.024 मतलब ही आप 5 सेंटीमीटर अप्रोक्सीमेटली ले सकते हो। तो 5 सेंटीमीटर हम लोग को यहाँ पे मिल गया वीबी, है ना। तो अब वीबी 5 सेंटीमीटर मिल गया। अब हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं ड्रॉ करना हमारा वेलोसिटी डायग्राम। अब वेलोसिटी डायग्राम को हम लोग ड्रॉ करना स्टार्ट करेंगे।
तो सब में पहले वेलोसिटी ऑफ पॉइंट बी कैसे आएगा, किस डायरेक्शन में आएगा, जैसे मैंने आपको बताया लिंक ए बी को परपेंडिकुलर लाइन आएगा इस डायरेक्शन में ना। तो लिंक ए बी पे आपको ड्राफ्टर सेट करना है, है ना, और आपको यहाँ पे लाइन ड्रॉ करना है जो डिनोट करेगी line of velocity of point B, है ना, वी बी ए को डिनोट करेगी ना। और सेकंड चीज क्या होता है, जब भी आप वेलोसिटी डायग्राम स्टार्ट करोगे तो किस पॉइंट से स्टार्ट करोगे, आप लोग को स्टार्ट करना है वेलोसिटी डायग्राम ड्रॉ करना फिक्स्ड पॉइंट से। अभी लिंक में देखो फिक्स पॉइंट, पॉइंट कौन से कौन से फिक्स पॉइंट है, यहाँ पे पॉइंट ए और पॉइंट डी ये दो फिक्स्ड पॉइंट है ना। तो दोनों फिक्स पॉइंट को आपको एक पॉइंट पे लोकेट कर देना है, एक पॉइंट आपको बताना है यहाँ पे किधर भी हम लोग डायग्राम स्टार्ट करेंगे, सपोज यहाँ से ना, तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे रहेगा पॉइंट ए कॉमा डी, यहाँ पे स्मॉल लेटर में लिखना है। देखो ए और डी दोनों एक ही पॉइंट पे आएँगे, फिक्स पॉइंट। देखो मैकेनिज्म में कितने भी फिक्स पॉइंट रहने दो, दस रहने दो, बीस रहने दो, तीस रहने दो, है ना, जितने भी फिक्स्ड पॉइंट रहेंगे मैकेनिज्म में सारे के सारे पॉइंट को आपको एक ही पॉइंट पे बताना है ना, और वहीं से डायग्राम आपको वेलोसिटी डायग्राम स्टार्ट करना है। तो ए और डी दोनों हमारे इस पॉइंट पे आएँगे, ये है हमारा फिक्स पॉइंट दोनों, पहला पॉइंट। अब यहाँ से हम लोग करेंगे, देखो अब ये क्या है, ये है velocity of point B with respect to A, V B, five centimetre है ना। तो velocity of point B with respect to A ये कैसे ड्रॉ करेंगे, लिंक ए बी है ना, लिंक ए बी पे आपका ड्राफ्टर सेट कर दो, है ना, तो ये स्केल रहेगा इसको परपेंडिकुलर। तो अब क्या करना है, इसको डायरेक्टली इस ड्राफ्टर के स्केल को आपको डायरेक्टली मूव करना है, है ना, और मूव करके आपको क्या करना है, यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करना है ना, यहाँ से आपको लाइन ड्रॉ करना है। अब यहाँ से लाइन कितनी ड्रॉ करेंगे, वीबी की वैल्यू कितनी है, फाइव सेंटीमीटर है, हम लोगों ने देखा ना, तो यहाँ से फाइव सेंटीमीटर का लाइन हम लोग यहाँ पे ड्रॉ कर लेंगे। दिख रहा है आपको फाइव सेंटीमीटर का एग्जैक्टली लाइन हम लोग ड्रॉ कर लेंगे, है ना। तो फाइव सेंटीमीटर पे हम लोग का पॉइंट बी है ना, क्योंकि हमारा वीबी कितना है, फाइव सेंटीमीटर है ना, मतलब ए से बी का डिस्टेंस कितना है, फाइव सेंटीमीटर है यहाँ पे, है ना। और यहाँ पे आप डायरेक्शन बताओगे इस तरह से, है ना, डायरेक्शन बताओगे आप लिखोगे velocity of point B with respect, देखो बी की वेलोसिटी किसके रिस्पेक्टिव है, ए के रिस्पेक्टिव है, तो velocity of point B with respect to A, इस तरह से आपको यहाँ पे लिख देना है, या फिर सिंपल वीबी भी आप लिख सकते हो, कोई इश्यू नहीं है ना। अब हम लोग को पॉइंट बी मिल गया, आप लोग को पॉइंट सी चाहिए और पॉइंट डी चाहिए। देखो अब पॉइंट सी और डी को कैसे फाइंड आउट करना है, एकदम सिंपल है, कुछ भी नहीं है। अब पॉइंट सी किस किस चीजों से कनेक्टेड है, पॉइंट सी कनेक्ट है पॉइंट बी से भी और पॉइंट सी कनेक्टेड है पॉइंट डी से भी, है ना। तो पहले पॉइंट सी कनेक्टेड है पॉइंट बी से, तो हम लोग निकालेंगे velocity of point C with respect to point B. तो velocity of point C with respect to point B निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, लिंक बीसी का यूज करेंगे। लिंक बीसी पे आपको ड्राफ्टर को सेट कर देना है। देखो ड्राफ्टर को सेट करना है लिंक बीसी पे, जैसा मैं सेट कर रहा हूं। देखो ड्राफ्टर को हम लोगों ने लिंक बीसी पे सेट कर दिया। अब क्या करना है, लिंक बीसी पे सेट करने के बाद velocity of C with respect to क्या है, बी है, विद रिस्पेक्ट टू बी है तो पॉइंट बी पे लेके जाओ, है ना। पॉइंट बी पे ले जाकर आपको क्या करना है, यहाँ से आपको एक लाइन ड्रॉ कर देना है उसको परपेंडिकुलर लाइन है ना, लिंक बीसी को परपेंडिकुलर लाइन, ये लिंक बीसी को परपेंडिकुलर लाइन हम लोगों ने यहाँ पे ड्रॉ कर दी है ना। अब वो वहाँ पे इस लाइन पे ही किधर ना किधर पॉइंट सी रहेगा, लेकिन एग्जैक्टली कहाँ पे हम लोग को अभी पता नहीं है ना, तो लाइन को एक्सटेंड करके छोड़ देना है ना। उसके बाद क्या करना है, अब point C is also connected with point D है ना, तो velocity of point C with respect to D भी हम लोग को मिलेगा। तो velocity of point C with respect to D निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ड्राफ्टर को सेट करेंगे लिंक सीडी पे। देखो तो हम लोग करेंगे ड्राफ्टर को सेट लिंक सीडी पे, ये वाले लिंक सीडी पे आप ला लो ड्राफ्टर को, लिंक सीडी पे हम लोग इसको सेट कर देंगे। लिंक सीडी पे सेट करने के बाद देखो लिंक सीडी पे सेट हो चुका है। लिंक सीडी पे सेट होने के बाद velocity of point C with respect to क्या है, डी है, विथ रिस्पेक्ट टू डी है, तो पॉइंट डी पे चले जाओ, है ना। हमारा इसको परपेंडिकुलर लाइन ये वाली रहेगी यहाँ से ना, तो इसको परपेंडिकुलर लाइन यहाँ से हम लोग ड्रॉ करेंगे। अभी परपेंडिकुलर लाइन यहाँ पे पहले वाले लाइन को जहाँ पे कट कर रही है, जहाँ पे मीट कर रही है ना, वही पॉइंट रहेगा हमारा पॉइंट सी। तो ये वाला पॉइंट रहेगा हमारा पॉइंट सी, है ना, तो ये वाला पॉइंट हमारा रहेगा पॉइंट सी। ये रहेगी दिस इज, अब इसको डार्क कर लेते हैं हम लोग, पहले पहले इसको डार्क कर लेते हैं पॉइंट्स को। ये बन गया हमारा यहाँ पे वेलोसिटी डायग्राम। इस तरह से हमारा वेलोसिटी डायग्राम कंप्लीट हो चुका है। देखो it is very very easy, आप ड्राफ्टर का यूज करो, बहुत इजी होगा और बहुत जल्दी आपको वेलोसिटी डायग्राम मिल जाएगा। अब देखो ये क्या रहेगा, दिस शोज द वेलोसिटी, ये लिंक क्या शो करेगी, velocity of point C with respect to D, है ना। और ये क्या शो करेगा, ये शो करेगा velocity of point C with respect to B, है ना, क्योंकि सी पॉइंट बी से भी कनेक्टेड है, सी पॉइंट डी से भी कनेक्टेड है ना। तो इस तरह से हमारा यहाँ पे वेलोसिटी डायग्राम कंप्लीट हो चुका है। वेलोसिटी डायग्राम हम लोग को यहाँ पे मिल चुका है। सिर्फ क्या करना है, जो भी लिंक्स है उनको परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करते जाना है, ड्रॉ करते जाना है बस, और आपको अपने आप वेलोसिटी डायग्राम मिल जाएगा। ओके, इस तरह से यहाँ पे हमारा वेलोसिटी डायग्राम कंप्लीट हो चुका है। वेलोसिटी डायग्राम कंप्लीट होने के बाद हम लोग देखेंगे कि हम लोग को पूछा क्या है। देखो हम लोग को फाइंड आउट करने के लिए बोला है angular velocity of link CD, है ना, angular velocity of link CD निकालना है। तो सीडी हम लोग को यहाँ पे वेलोसिटी डायग्राम में सीडी यहाँ पे है, तो वेलोसिटी डायग्राम से हम लोग को वेलोसिटी ऑफ पॉइंट सी मिल जाएगी विद रिस्पेक्ट टू डी, है ना। पहले लीनियर वेलोसिटी यहाँ से मिल जाएगी, फिर उसको कन्वर्ट करेंगे एंगुलर वेलोसिटी में, है ना। तो चलो पहले ये लीनियर वेलोसिटी को हम लोग यहाँ पे मेजर कर लेते हैं। यहाँ पे डिस्टेंस मेजर कर लो आप। तो देखो डिस्टेंस आपको दिख रहा है कितना है, 3.8 है, है ना, एग्जैक्टली 3.8 या 3.9 के बीच में है, है ना। 3.85 भी हम लोग इसको बोल सकते हैं, लेकिन 3.8 ले लेंगे हम लोग यहाँ पे, है ना। तो 3.8 है, तो यहाँ पे हम लोग को डिस्टेंस लिख देना है। ये डिस्टेंस हमारा सी डी हम लोग को मिल गया है 3.8 सेंटीमीटर। तो 3.8 सेंटीमीटर ये डिस्टेंस आप लोग को मिल गया है। अब इसको सेंटीमीटर से मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करो। ये क्या है, ये है velocity of point C with respect to D, है ना। 3.8 दिया है हम लोग का हाँ, ये क्या है हमारा स्केल है पॉइंट वन का, तो हम लोग को क्या करना है थ्री पॉइंट एट इंटू, देखो अब उल्टा हम लोग को स्केल में इसको कन्वर्ट करना है तो हम लोग क्या करते हैं स्केल से मल्टीप्लाई करते हैं ना। पहले हम लोग स्केल डिवाइड करके हम लोग सेंटीमीटर में कन्वर्ट करते हैं और सेंटीमीटर से वापस मीटर पर सेकंड में जाने के लिए मल्टीप्लाई करना है ना। डिवाइड करेंगे तो सेंटीमीटर में आएँगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो मीटर पर सेकंड में जाएँगे ना, पक्का याद रखना है ना। तो पॉइंट वन से इसको मल्टीप्लाई कर दो तो पॉइंट वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो पॉइंट थ्री एट आ जाएगा, है ना, सिंपल है, जीरो पॉइंट थ्री एट आ जाएगा ये मीटर पर सेकंड, तो zero point three eight metre per second आ गया। यहाँ पे मैं कैलकुलेट करके बताता हूँ आपको, point into zero point one कर दो, जीरो पॉइंट थ्री एट आएगा। ओके, तो point three eight metre per second ये आ गया velocity of linear velocity of point C with respect to link D. अब हम लोग को निकालना है angular velocity omega C D. तो देखो लीनियर वेलोसिटी और एंगुलर वेलोसिटी में क्या रिलेशन होता है यहाँ पे ही बताता हूँ ना। तो V B is equal to angular velocity into distance. देखो तो V C D is equal to omega C D into link C D है। अभी हम लोग को निकालना है ओमेगा सी डी। तो देखो omega C D is equal to क्या हो जाएगा V C D upon distance C D है ना। अब ये जो डिस्टेंस सी डी है कैपिटल लेटर में लिखा है मतलब स्पेस डायग्राम वाला डिस्टेंस है ना। तो स्पेस डायग्राम वाला डिस्टेंस सी डी क्या है, सी डी जो प्रॉब्लम में दिया है वो यहाँ पे मेजर नहीं करना, सी डी फोर सेंटीमीटर है वो नहीं लेना है ना। जो प्रॉब्लम में दिया है आपको सी डी का डिस्टेंस प्रॉब्लम में कितना दिया है, देखो ये सी डी का डिस्टेंस आपको प्रॉब्लम में दिया है डीसी या सी डी एटी एम एम बोला है ना, तो अब एटी एम एम है, है ना। तो देखो सी डी एटी एम एम है तो इसको मीटर में कन्वर्ट कर लो। देखो यहाँ पे मैं बताता हूँ आपको, सी डी हम लोग को कितना दिया है एटी एम एम दिया है, इसको मीटर में कन्वर्ट कर लो, डिवाइड बाय वन थाउजेंड करो, into ten power minus three करो तो आपको मिल जाएगा जीरो पॉइंट जीरो एट मीटर है ना। देखो एटी डिवाइडेड बाय आप कर सकते हो eighty, eighty divided by one thousand कर दो तो आपको इसका आंसर मिल जाएगा जीरो पॉइंट जीरो एट मीटर में, है ना। तो इस तरह से हम लोगों ने इसको मीटर में कन्वर्ट कर लिया। अब मीटर में कन्वर्ट करने के बाद यहाँ पे इसको पुट करना है, एमएम में पुट नहीं करना है, ये सेंटीमीटर वाला नहीं लेना है, जो प्रॉब्लम में दिया है वो वैल्यू लिखो, वो एमएम में रहेगी, उसको मीटर में कन्वर्ट करना है, फिर यहाँ पे पुट करना है, क्योंकि वीसीडी हमारा मीटर पर सेकंड में है तो डिस्टेंस भी मीटर में चाहिए, है ना। तो देखो यहाँ पे हम लोग को मिल जाएगा angular velocity of link CD, VCD है हमारा जीरो पॉइंट थ्री एट है ना, डिवाइडेड बाय सीडी कितना आया जीरो पॉइंट जीरो एट है ना। तो इसको हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे यहाँ पे, देखो zero point three eight divided by zero point zero eight है ना, तो in this way we will get the value four point seven five है ना। तो ओमेगा सी डी हम लोग को यहाँ पे मिल चुका है फोर पॉइंट सेवन फाइव रेडियन पर सेकंड है ना, four point seven five radian per सेकंड। ये मिल गया हम लोग को angular velocity of link CD, है ना, 4.75 या फिर इसको हम लोग 4.8 भी बोल सकते हैं, अप्रोक्सीमेटली 4.75 रेडियन पर सेकंड। ये मिल गया एंगुलर वेलोसिटी। तो हम लोग को सिर्फ angular velocity of link CD पूछा था। इस तरह, तरह से यहाँ पे हमारा प्रॉब्लम खत्म होता है। आई होप आपको वीडियो समझ में आया है, प्रॉब्लम अच्छे से सारा समझ में आया है, वीडियो अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रॉब्लम के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।